दोस्तों pan card को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट यहां पर आ चुका है। ये अपडेट क्या है इसको जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये पैन कार्ड का जो अपडेट है ये आयकर विभाग की तरफ से एक बहुत बुरा अपडेट आया हुआ है पैन कार्ड धारकों के लिए। दोस्तों इस अपडेट में जो अपडेट आया हुआ है उस अपडेट से जो पैन कार्ड धारक हैं उनके पैन कार्ड जो है इनएक्टिव हो रहे हैं। दोस्तों पैन कार्ड इनएक्टिव होने की वजह से बहुत सारे पैन कार्ड धारकों के लिए बहुत सारी समस्याएँ आ रही हैं। तो उस समस्या से आपको कैसे बचना है, आपको अपना पैन कार्ड इनएक्टिव ना हो उसके लिए क्या करना है और आप कैसे चेक कर पाएंगे कि आपका पैन कार्ड एक्टिव है या इनएक्टिव, इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि पैन कार्ड आपका एक्टिव है या इनएक्टिव है और आपको अपना पैन कार्ड इनएक्टिव ना हो उससे कैसे बच सकते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन पर किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर हमने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। इसके बाद आपको सर्च बार में सिंपल सा सर्च कर लेना है इनकम टैक्स, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता होगा जो हमारा पैन कार्ड है ये इनकम टैक्स से रिलेटेड डॉक्यूमेंट है। तो आपको इनकम टैक्स की जो वेबसाइट है इस पर आपको विजिट कर लेना है। जैसा कि इनकम टैक्स लिखकर आप सर्च करेंगे तो आपका जो फर्स्ट वाला यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है, ये जो फर्स्ट लिंक है, आपको जो URL link है इस पर आपको क्लिक कर देना है इनकम टैक्स पर। तो दोस्तों इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आ जाने के बाद आपको जब नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे पहले आपको वेरीफाई करके दिखा दे रहे हैं कि आपका पैन कार्ड एक्टिव है या इनएक्टिव है। और दोस्तों अगर आपका एक्टिव है और आप चाह रहे हैं कि आपका पैन कार्ड जो है इनएक्टिव ना हो तो उससे आपको कैसे बचना है ये वीडियो में हम आपको आगे बताने वाले हैं कि दोस्तों आपका भी पैन कार्ड इनएक्टिव हो सकता है अगर आप ये काम नहीं करोगे तो वो काम क्या है जिससे आपका पैन कार्ड इनएक्टिव नहीं होगा वो मैं आपको वीडियो में आगे बता दूंगा। लेकिन उससे पहले हम आपको पैन कार्ड वेरीफाई करके दिखा दे रहे हैं कि अगर एक्टिव होता है तो कैसे पता चलता है, इनएक्टिव होता है तो कैसे पता चलता है। तो इसके लिए सिंपल सा यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा वेरीफाई your pan. तो वेरीफाई your pan वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पैन का। तो यहाँ पर आपको अपना जो 10 डिजिट का पैन कार्ड नंबर है उसको आपको फिल कर देना है। उसके बाद आपका जो पैन कार्ड पर आपका जो पूरा नाम है उस नाम को यहाँ पर आप एंटर करेंगे। उसके बाद आपका जो डेट ऑफ बर्थ है, पैन कार्ड पर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसको आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद पैन कार्ड से जो लिंक मोबाइल नंबर है उसको आप यहाँ पर फिल कर देंगे। फिल करने के बाद आपको सिंपल सा कंटिन्यू का जो ऑप्शन है इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। इतना कर लेने के बाद आपको कंटिन्यू का जो ऑप्शन है फ्रेंड इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके नंबर पर एक OTP जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जैसा कि हमारे फ़ोन पर OTP आ चुका है।
OTP को एंटर करने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपको वैलिडेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आपको सिंपल सा वैलिडेट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये जो है टिक लगा हुआ दिखाई देगा और नीचे लिख के आएगा PAN is active and detail are as per PAN. तो आपका समझ लीजिए जो पैन कार्ड है वो एक्टिवेट है, आपका पैन कार्ड इनएक्टिव नहीं हुआ है। तो आपको पैन कार्ड अगर इनएक्टिव नहीं हुआ है तो आपको बचना कैसे है कि आपका पैन कार्ड जो है इनएक्टिव ना हो, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी लोगों को पता होगा अगर आपका पैन कार्ड इनएक्टिव हो गया है तो बहुत सारी जहाँ पर आपको पैन कार्ड अपना देना होता है या लगाना होता है वो वहाँ पर आपका पैन कार्ड जो है काम नहीं करेगा और आपको नया पैन कार्ड बनाना पड़ेगा। तो अब आपको बचना कैसे है इनएक्टिव होने से, इसके लिए आपको सिंपल सा बैक आ जाना है। तो दोस्तों इस तरह से जहाँ पर आप यहाँ पर जो ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पर आपको फिर से आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक आधार। तो आपको लिंक आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपने जो पैन कार्ड है उसको अपने आधार कार्ड से लिंक कर लेना। दोस्तों अगर आपका पैन कार्ड आपके आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो आपका जो पैन कार्ड है वो इनएक्टिव कर दिया जाएगा और आप उसे कहीं भी यूज़ नहीं कर पाएंगे, जिससे आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है और आपको बहुत सारी परेशानी भी उठानी पड़ सकती है। तो आपको इस चीज़ से अगर बचना है तो आपको अपना पैन कार्ड अपने आधार कार्ड से लिंक कर लेना है। इसका एक वीडियो ऑलरेडी हमने बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से भी जाके वीडियो को देखकर अपने पैन से अपने आधार कार्ड को अभी का अभी लिंक कर लीजिए दोस्तों। और अभी तक अगर आपने लिंक नहीं भी किया है तो आप यहाँ भी देख सकते हैं लिंक आधार पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक पैन कार्ड नंबर और एक आधार नंबर आपको यहाँ पर एंटर करके और नीचे की तरफ आपको वैलिडेट कर लेना है। अगर आपका लिंक होगा तो आपका यहाँ पर पता चल जाएगा, लिंक नहीं होगा तो आगे जो भी प्रोसेस होगा वो आपको कंप्लीट कर लेना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को अभी का भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इसी तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें।